नमस्कार, मैं हूं आलोक और आप देख रहे हैं सत्य हिंदी का न्यूज बुलेटिन। नजर डालते हैं अब तक की खबरों पर। NDA सरकार में सत्ता में आने के बाद गुरुवार को अचानक Pm Modi और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह सोशल मीडिया पर ट्रेंड करने लगे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इस तरह के ट्वीट आने लगे कि Pm Modi और राजनाथ सिंह को BJP के मार्गदर्शक मंडल में भेज दिया गया है। विपक्षी दल Congress की केरल यूनिट ने इस संबंध में ट्वीट किया है। केरल Congress ने BJP Website का हवाला देते हुए दोनों नेताओं को मार्गदर्शक मंडल में भेजे जाने की बात कही है। वहीं केरल Congress ने ट्वीट में लिखा है कि BJP की Website के अनुसार मोदी और राजनाथ सिंह आधिकारिक तौर पर मार्गदर्शक मंडल में शामिल हो गए हैं। क्या यह संकेत है कि फ्लोर टेस्ट विफल होने जा रहा है और क्या यह आपदा के बाद पेज का ड्राई रन है? इसके बाद कई लोगों ने Pm Modi का मार्गदर्शक मंडल में स्वागत किया। वहीं कुछ लोगों ने सवाल उठाया कि क्या Pm Modi अब अपने पद से इस्तीफा देंगे। हालांकि BJP ने सफाई दी है। पार्टी प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने कहा कि हकीकत यह है कि दोनों नेता साल दो हज़ार चौदह से ही मार्गदर्शक मंडल का हिस्सा हैं। उन्होंने कहा कि साल दो हज़ार चौदह में अटल बिहारी वाजपेयी, नरेंद्र मोदी, लाल कृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी और राजनाथ सिंह को मार्गदर्शक मंडल का सदस्य बनाया गया था। शहजाद ने कहा कि भाजपा का प्रेस नोट उसी Website पर है, लेकिन गालीबाज Congress फर्जी खबरों की फैक्ट्री बन गई है। फर्जी वीडियो से लेकर सरासर झूठ तक इस बात के फैक्ट चेक की उम्मीद मत कीजिए। BJP विधानसभा चुनावों से पहले अजीत पवार से नाता तोड़ सकती है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के मुखपत्र ऑर्गेनाइजर में छपे लेख में BJP की हार के लिए अजीत पवार से गठबंधन को बड़ा कारण बताया गया है। इसके बाद अब संभावना बढ़ गई है कि BJP विधानसभा चुनाव से पहले अजीत पवार की अगुवाई वाली एनसीपी से नाता तोड़ ले। सूत्रों ने कहा है कि BJP नेतृत्व इस साल के अंत में होने वाले विधानसभा चुनाव में अजीत के साथ गठबंधन न करने के प्रभाव पर विचार विमर्श कर रहा है। एनसीपी अजीत पवार की पत्नी को अब राज्यसभा भेजने की तैयारी है। उप मुख्यमंत्री अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार को गुरुवार को पार्टी उम्मीदवार के रूप में अपना नामांकन दाखिल किया। हालांकि अजीत पवार गुट ने इसके लिए महायुति गठबंधन के दो सदस्यों शिवसेना और भाजपा को औपचारिक रूप से सूचित नहीं किया, क्योंकि नामांकन के समय इन दोनों दलों के नेता समर्थन के लिए नहीं पहुंचे थे। हालांकि प्रफुल्ल पटेल का दावा है कि उनकी पार्टी ने सहयोगी दलों को सूचित किया था। डिप्टी सीएम अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार ने एनसीपी की तरफ से नामांकन दाखिल किया, जिससे ऐसा कयास लगाए जा रहे थे कि छगन भुजबल नाराज हैं। हालांकि भुजबल ने खुद इस पर अपना बयान दिया है। भुजबल ने कहा कल मंत्रिमंडल के सभी सदस्यों की बैठक हुई और सुनेत्रा पवार का नाम तय किया गया है। मेरी भी इच्छा थी और अन्य लोग भी इच्छुक थे, इस पर कोई सवाल नहीं है। अजीत पवार क्या कहेंगे? ये मंत्रिमंडल और सबका लिया हुआ फैसला है। क्या मेरा चेहरा देखकर लग रहा है कि मैं नाराज हूं? मैं तो सालों से ये देख रहा हूं, जो आप चाहो वो पूरा हो जरूरी नहीं है। ये फैसला सभी नेता और मंत्रियों ने मिलकर लिया है। उन्होंने चर्चा करने के बाद ही सुनेत्रा पवार का नाम फाइनल किया है। मध्य प्रदेश के पूर्व सी एम शिवराज सिंह चौहान ने लोकसभा चुनाव की जीत के बाद ग्यारह जून को कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री के रूप में पदभार ग्रहण कर लिया है। शिवराज द्वारा कृषि कल्याण मंत्री की जिम्मेदारी संभालते ही पूर्व सी एम कमलनाथ ने उन पर निशाना साधा है। कमलनाथ ने एक्स पर लिखा, मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने छह महीने बीत चुके हैं और अब तक तो केंद्र में भी नई सरकार का गठन हो चुका है तथा आचार संहिता भी समाप्त हो चुकी है। इसके बावजूद भारतीय जनता पार्टी ने अब तक किसानों को किए गए अपने वादे नहीं निभाए हैं। भाजपा ने अपने घोषणा पत्र में कहा था कि प्रदेश में किसानों को गेहूं का एम एस पी सत्ताईस सौ रुपए प्रति क्विंटल और धान का एम एस पी इकतीस रुपए प्रति क्विंटल दिया जाएगा। नीट परीक्षा को लेकर Congress के वरिष्ठ नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी सरकार पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा कि नीट परीक्षा में बैठे चौबीस लाख छात्र छात्राओं का भविष्य मोदी सरकार के कारनामों से दांव पर आ गया है। एग्जाम सेंटर और कोचिंग सेंटर का एक नेक्सस बन चुका है, जिसमें पैसा दो पेपर लो का खेल चल रहा है। मोदी सरकार एन टी ए के कंधों पर अपनी करतूतों का दारोमदार रखकर अपनी जवाबदेही से पीछा नहीं छुड़ा सकती। नीट परीक्षा को लेकर खड़गे ने आगे कहा, पेपर लीक हुआ है, धांधली भी हुई है और भ्रष्टाचार भी हुआ है। नीट मामले में आज सुप्रीम कोर्ट ने एन टी ए द्वारा दिए गए जवाब के बाद ग्रॉस मार्क्स प्राप्त करने वाले पंद्रह सौ तिरसठ छात्रों का स्कोर कार्ड रद्द कर दिया गया है और एक बार फिर से परीक्षा देने का विकल्प दिया जाएगा। Congress ने इस पर ऐतराज जताते हुए कहा कि सरकार का रवैया हमारी समझ से बाहर है। इस परीक्षा में हुई धांधली पर सरकार ने कुछ नहीं कहा है। आखिर सरकार इस मुद्दे से भाग क्यों रही है? Congress ने कहा, चौबीस लाख बच्चों के भविष्य के साथ हुए खिलवाड़ की सी बी आई जांच करनी चाहिए। नीट पर आए सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लेकर केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का स्वागत करता हूं। अदालत के आदेश पर नीट पर शंका समाप्त हुई। सरकार पारदर्शिता और पेपर लीक पर अपना पक्ष रखेगी। नीट एक विश्वसनीय संस्था है, जो गड़बड़ी कर रहे हैं उन पर कार्रवाई होगी। उन्होंने आगे कहा, अदालत के आदेश के बाद लोग बयान देकर अनावश्यक राजनीति कर रहे हैं, इसमें संशय की कोई बात नहीं है। विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है। चुनाव में हार के बाद वो इस जैसे मुद्दों को तलाश रहे हैं।
मोदी थ्री पॉइंट ओ सरकार के गठन के बाद राजनीतिक विश्लेषक prashant kishor ने प्रतिक्रिया दी है। prashant kishor ने विपक्ष को केंद्र की मोदी सरकार को गिराने का आइडिया दिया है। राजनीतिक विश्लेषक ने विपक्ष को सुझाव दिया है कि केंद्र में मोदी की सरकार किस तरह से मुश्किल में आ सकती है। राजनीतिक विश्लेषक prashant kishor ने कहा, अगर इंडिया गठबंधन ने हरियाणा, झारखंड, महाराष्ट्र में होने वाले विधानसभा चुनाव में BJP को हरा दिया तो Pm Modi के नेतृत्व वाली मोदी सरकार गिर सकती है। उन्होंने ये बयान ऐसे समय में दिया है जब prashant kishor ने लोकसभा चुनाव में BJP की बड़ी जीत का दावा किया था। देश के जाने माने विश्लेषक prashant kishor ने बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar के सामने एक शर्त रख दी है। पटना के ज्ञान भवन में आयोजित जन सूरज के कार्यक्रम में prashant kishor ने कहा, अगर Nitish Kumar बिहार के हर जिले में एक एक फैक्ट्री लगवाएंगे तो हम उनका समर्थन करने के लिए तैयार हैं। पीके ने कहा, जान लीजिए, बिना हम लोगों की ताकत के दिल्ली में सरकार नहीं बन सकती। लेकिन नीतीश बाबू तो मंत्रालय की बात कर रहे हैं। नीतीश बाबू यह नहीं बता रहे कि भैया ऐसी व्यवस्था बनाओ कि गुजरात में फैक्ट्री लगे या नहीं, पहले मोतीहारी या छपरा में कंपनी लगे। Congress नेता सुप्रिया श्रीनेत ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट शेयर किया, जिसमें उन्होंने बताया कि कैसे Pm Modi के शपथ ग्रहण समारोह में कैसे सेना के शौर्य का अपमान और राज्य सरकारों का तिरस्कार हुआ। उन्होंने पोस्ट में कहा, गौतम अडानी, उनकी पत्नी प्रीति, मुकेश अंबानी, उनके बेटे अनंत, अभिनेता शाहरुख खान और अक्षय कुमार दूसरी लाइन में बैठे थे। वहीं नागालैंड, त्रिपुरा, सिक्किम, गोवा के मुख्यमंत्री तीसरी लाइन में और सेना अध्यक्ष व सी डी एस पांचवी लाइन में। प्रोटोकॉल के हिसाब से मुख्यमंत्री, सेना अध्यक्ष व सी डी एस आगे होने चाहिए थे। उन्होंने आगे कहा कि BJP और मोदी का फर्जी राष्ट्रवाद और लोकतंत्र के लिए असल असम्मान। उत्तर प्रदेश के मेरठ में भाजपा नेता संगीत सोम की प्रेस वार्ता में पूर्व केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान के खिलाफ आरोपों से भरे पर्चे बांटने का मामला अब ज्यादा गर्मा गया है। संजीव सोम ने पर्चे बांटने वाले के खिलाफ थाने में तहरीर भी दी है। वहीं बांटे गए आरोप पत्र में जिस संजीव सहरावत का नाम आया है, उस व्यक्ति ने संगीत सोम को दस करोड़ के मानहानि का नोटिस भेजा है। इन दोनों नेताओं के बीच विवाद का मामला भाजपा हाईकमान तक पहुंच गया है। मेरठ में मंगलवार को भाजपा के पूर्व विधायक संगीत सोम ने मेरठ कैंट स्थित उनके घर पर प्रेस वार्ता की थी। प्रेस वार्ता में संगीत सोम के लेटर पैड पर दो पन्नों का प्रेस नोट बांटा गया। इस प्रेस नोट में मुजफ्फरनगर सांसद और पूर्व मंत्री संजीव बालियान पर भ्रष्टाचार, जमीन कब्जाने से लेकर तमाम आरोप लगाए गए थे। इसी प्रेस नोट में संजीव सहरावत का नाम भी शामिल है, जिसने ऑस्ट्रेलिया में उनके जमीन खरीदने की बात भी लिखी है।
कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री और BJP के वरिष्ठ नेता बी एस येदियुरप्पा के खिलाफ बेंगलुरु की अदालत ने आज गुरुवार को पॉस्को मामले में गैर जमानती गिरफ्तारी वारंट जारी किया है। पुलिस के मुताबिक येदियुरप्पा पर सत्रह वर्षीय लड़की की मां की शिकायत के आधार पर पॉस्को अधिनियम और I P C की धारा तीन सौ चौवन ए के तहत मामला दर्ज किया गया है। आरोप लगाया गया है कि उन्होंने इस साल दो फरवरी को बेंगलुरु के डॉलर्स कॉलोनी में अपने आवास पर एक बैठक के दौरान उनकी बेटी का यौन उत्पीड़न किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एन एस ए अजीत डोभाल और अन्य अधिकारियों के साथ जम्मू कश्मीर में स्थिति की समीक्षा की है। प्रधानमंत्री को जम्मू कश्मीर में सुरक्षा संबंधित स्थिति की पूरी जानकारी दी गई। उन्हें आतंकवाद विरोधी प्रयासों से अवगत भी कराया गया। वहीं प्रधानमंत्री ने अधिकारियों से आतंकवाद विरोधी क्षमताओं का पूरा उपयोग करने के लिए कहा है। समाचार एजेंसी एन आई से मिली जानकारी के मुताबिक इस मामले में प्रधानमंत्री ने गृह मंत्री अमित शाह से बात की और सुरक्षा बलों की तैनाती तथा आतंकवादी विरोधी अभियान पर चर्चा भी की। अजीत डोभाल को लगातार तीसरी बार राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है। अजीत डोभाल को पहली बार बीस मई दो हज़ार चौदह को देश का राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया था। इधर प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव में भी कोई बदलाव नहीं किया गया है। ये जिम्मेदारी पी के मिश्रा ही संभालते रहेंगे। केंद्रीय कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने अजीत डोभाल और पी के मिश्रा की पुनर्नियुक्ति पर मुहर लगा दी है। आई ए एस पी के मिश्रा को दस जून दो हज़ार चौबीस से प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी और नेता राघव चड्ढा ने गुरुवार को तिहाड़ जेल में मुख्यमंत्री Arvind kejriwal से मुलाकात की। इसके बाद आतिशी ने कहा कि सी एम ने विधायकों को निर्देश दिया है कि पानी संकट के बीच जनता के बीच रहना है। आतिशी ने कहा कि उन्होंने कहा है कि जो भी कदम उठाने की जरूरत है वह उठाए जाएं। विधायकों को अपने इलाकों में जाकर समस्या का समाधान करने की हिदायत दी गई है। माना जा रहा है कि यह मुलाकात तिहाड़ जेल के अंतुक कक्ष में हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने अन्नू कपूर की फिल्म हमारे बारह के रिलीज पर गुरुवार को रोक लगा दी है। ये फिल्म बारह जून को रिलीज होने वाली थी। कोर्ट ने फिल्म पर इस्लामिक आस्था और विवाहित मुस्लिम महिलाओं का अपमान करने के आरोपों पर एक्शन लेते हुए इस फिल्म की रिलीज पर रोक लगा दी है। अब तक की खबरों में बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए बने रहिए सत्य हिंदी डॉट कॉम पर।